अनै वरक्कुम वनक्कम ओम नमस्षिवाय शिवाय नमः हर हर महादेव सबसे पहले विभिन आदिनम से जुड़े आप सभी पुज्य संतों का मैसीज जुकाकर अभिनंदन करता हूँ आज मेरे निवास्तान पर आपके चरण पड़े हैं ये मेरे लिए बहुत सौभागे की बात है ये भगवान शिव की कृपा है जिसकी वज़े से मुझे एक साथ आप सभी शिव भगतों के दर्शन करने का मोका मिला है मुझे इस बात की भी बहुत खुशी है कि कल नए संसत भवन के लोकारपन के समय आप सभी वहां साक्षात आकर के आशिरवात देने वाले हैं पुझे संतगान हम सभी जानते हैं कि हमारे स्वतंत्रता संग्राम में तमिल नाडू की कितनी महत्वपण भूमिका रही है वीर मंगई वेलू नाचियार से लेकर मर्द भाईयों तक सुब्रमन्यम भारती से लेकर नेता जी सुभाज चंद्रबोच के साथ जुड़ने वाले अनेकों तमिल लोगों तक हर यूग में तमिल नाडू भारतियर राष्ट्रवाद का गड़ रहा है तमिल लोगों के दिल में हमेशा से माभारती की सेवा की भारत के कल्यार की भावना रही है बावजुद इसके ये बहुत दुर्भाग्य पुण है कि भारत की आजहादी में तमिल लोगों के योगदान को वो महत्वन नहीं दिया गया जो दिया जाना चाहिये था अब बीजेपी ने इस विशे को प्रमुकता से उठाना शुरू किया है अब देश के लोगों को भी पता चल रहा है कि महान तमिल परम्परा और राष्ट भक्ति के प्रतीक तमिल नाडु के साथ क्या वहवार हुआ था जब आज़ादी का समाय आया तब सत्ता के हस्तानतरान के प्रतिक को लेकर प्रश्ण उठा था इसके लिए हमारे देश में अलग-अलग परम्पराय रही है अलग-अलग रिती रिवाज भी रहे हैं लेकिन उस समय राजाजी और आदिनम के मारदर्शन में हमें अपनी प्राचीन तमिल संस्कृति से एक पुण्य मार्ग मिला था ये मार्था सेंगोल के माध्यम से सत्ता हस्तानतरण का तमिल परम्परा में शासन चलाने वाले को सेंगोल दिया जाता था सेंगोल इस बात का प्रतिक था कि उसे धारन करने वाले व्यक्ति पर देश के कल्यान की जिम्मेदारी है और वो कभी कर्तव के मार्ग से विचलित नहीं होगा सत्ता हस्तानतरण के प्रतिक के तोर पर तब 1947 में 1947 में पवीत्र तिरू वावडू तुरई आधिनम द्वारा एक विशे सेंगोल तयार किया गया था आज उस दौर की तस्विरें हमें याद दिला रही हैं कि तमिल संस्कृति और आधुनिक लोकतंत्र के रूप में भारत की नियती के बीच कितना भावुक और आत्मिय संबंध रहा है आज उन गहरे संबंधों की गाथा इतिहास के दबे हुए पन्नों से बहार निकल कर एक बार फिर जिवन्त हो उठी है इससे उस समय की घटनाओं को समझने का सही दस्त्रिकोंड भी मिलता है और इसके साथ ही हमें ये भी पता चलता है कि सत्ता के हस्तान तरंड के इस सबसे बड़े प्रतिक के साथ क्या किया गया मेरे देशवासियों आज मैं राजाजी और विभिन्न आदिनम की दूर दर्शिता को भी विशेश तोर पर नमन करूंगा आदिनम के एक सेंगोल ने भारत को सेंकडों वर्सों की गुलामी के हर प्रतिक से मुक्ती दिलाने की शुरुवात कर दी थी जब भारत की आजादी का प्रथमपल आया आजादी का प्रथमपल वोक्षण आया तो ये सेंगोल ही था जिसने गुलामी से पहले वाले कालखन और स्वतंत्र भारत के उस पहले पल को आपस में जोड दिया था इसलिए इस पवित्र सेंगोल का महत्व सिर्फ इतना ही नहीं है कि ये 1947 में हस्तान तरण का प्रतिक बना था इस सेंगोल का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसने गुलामी के पहले वाले गौरवशाली भारत से उसकी परप्राओं से स्वतंत्र भारत के भविश को कनेक्ट कर दिया था अच्छा होता कि आज़ाजी के बाद इस पुझ्य सेंगोल को परियाप्त मान सम्मान दिया जाता इसे गवरों में स्थान दिया जाता लेकिन ये सेंगोल प्रयाग राज में आनन भवन में वाकिंग स्ट्रीक यानि पैदल चलने पर सहारा देने वाली चड़ी कहकर प्रदर्शनी के लिए रख दिया गया था आपका ये सेवक और हमारी सरकार अब उस सेंगोल को आनन भवन से निकाल कर लाई है आज आज़ादी के उस प्रधम पल को नए संसद्धवन में सेंगोल की स्थापना के समय हमें फिर से पुनर जिवित करने का मोका मिला है लोग कंत्र के मंदिर में आज सेंगोल को उसका उची स्थान मिल रहा है मुझे खुशी है कि अब भारत की महान परंपरा के प्रतीक उसी सेंगोल को नए संसद्धवन में स्थापित किया जाएगा ये सेंगोल इस बात की याद दिलाता रहेगा कि हमें करतव्य पत पर चलना है जनता जदार्ण के प्रती जवाब देह बने रहना है पुझे संतगान आदिनम की महान परेरक प्रंपरा साक्षात सात्विक उर्जा का प्रतीक है आप सभी संत शायू परंपरा के अन्युआई है आपके दर्शन में जो एक भारत स्रेष्ठ भारत की भावना है वो स्वयम भारत की एकता और अखंडता का प्रतिबिम्ब है आपके कई आदिनम के नामों में ही इसकी जलक मिल जाती है आपके कुछ आदिनम के नाम में कहिलाश का उल्लेख है ये पवीत्र परवत तमिलनाडू से बहुत दूर हिमाले में है फिर भी ये आपके रदय के करीब है शैव सिध्धान्त के प्रसिद्ध संतों में से एक तिरु मुलर के बारे में कहा जाता है कि वो कैलाश परवत से शिव भक्ति का प्रसार करने के लिए तमिलनाडू आये थे आज भी उनकी रचना तिरु मंदिरम के श्लोकों का पाठ भगबान शिव की इस बुरुती में किया जाता है अपर, समंदर, सुन्दरर और मानिक का वाजगर जैसे कई महान संतों ने उज्जेन, केदारनाथ और गौरी कुन का उल्ले किया है जनता जनादन के आशिरिवात से आज मैं महादेव की नगरी काशी का सांसद हूँ तो आपको काशी की भी बात बताऊंगा धर्मपुरम आदिनम के स्वामी कुमार गुरुपरा तमिलनाडू से काशी गए थे उन्होंने बनारस के केदार घाट पर केदार एश्वर मंदीर की स्थापना की थी तमिलनाडू के तिरू पन्नदाडू में काशी मट का नाम भी काशी पर रखा गया इस मट के बारे में एक दिल्चस्प जानकारी भी मुझे पता चली है कहा जाता है कि तिरू पन्नदाड का काशी मट तीर्थी आत्रियों को बैंकिंग सेवाए उपलब्द कराता था कोई तीर्थी आत्री तमिलनाडू के काशी मट में पैसे जहमा करने के बाद काशी में प्रमान पत्र दिखा कर वो पैसे निकाल सकता था इस तरह शाइव सिध्धांत के अन्याईयों ने सिर्फ शिव भक्ति का प्रसारी नहीं किया बलकि हमें एक दूसरे के करीब लाने का कारिय भी किया पुझ्य संत का सैकड़ों वर्सों की गुलामी के बाद भी तमिन नालू की संस्कृति आज भी जिवन्त और सम्रुद्ध है तो इसमें आदिनम जैसी महान और दिव्य परमपरा की भी बड़ी भूमी का है इस परमपरा को जीवित रखने का दाइत्व संत जनों ने तो निभाया ही है साथ ही इसका स्रेख, पीडीत, शोशीत, बंचीत सभी को जाता है कि उन्होंने इसकी रक्षा की उसे आगे बढ़ाया राष्ट के लिए योगदान के मामले में आपकी सभी संस्ताओं का इतिहास बहुत गवरोशाली रहा है अब उस अतीद को आगे बढ़ाने, उससे प्रेरित होने और आने वाली पीडियों के लिए काम करने का समय है पुझ्य संतगाण, देश ने अगले 25 वर्सों के लिए कुछ लक्ष तय किये है हमारा लक्ष है कि आजादि के सोग साल पूरे होने तक एक मजबूत आत्म निर्फर और समावेशी विक्षिद भारत का निर्माण हो 1947 में आपकी महत्वप्रण भुमिका से कोटी कोटी देश वासी पुनह परिचित हुए है आज जब देश 2047 के बड़े लक्षों को लेकर आगे बढ़ रहा है तब आपकी भुमिका और महत्वप्रण हो गई है आपकी संस्ताओं ने हमेशा सेवा के मुल्यों को साकार किया है आपने लोगों को एक दूसरे से जोडने का उनमें समानता का भाव पैदा करने का बड़ा उदाहरन पेश किया है भारत जितना एक जूट होगा उतना ही मजबुत होगा इसलिए हमारी प्रगती के रास्ते में रुकावटे पैदा करने वाले तरह तरह की चुनोतियां खड़ी करेंगे जिने भारत की उन्नती खटकती हैं वो सबसे पहले हमारी एकता को ही तोड़ने की कोशिश करेंगे लेकिन मुझे विश्वास है कि देश को आपकी समस्ताओं से आध्यात्मिक्ता और सामाजिक्ता की जो शक्ती मिल रही है उससे हम हर चुनोति का सामना कर लेंगे मैं फिर एक बार आप मेरे हाँ पधारे आप समने आशिरवाद दिये यह मेरा सवभाग्य है मैं फिर एक बार आप सब का रदय से आभार व्यक्ता करता हूं आप सब को प्रडाम करता हूं नए संसत भवन के लोकारपन के अउसर पर आप सब यहां आए और हमें आशिरवाद दिया इससे बड़ा सवभाग्य कोई हो नहीं सकता है और इसलिए मैं जितना धन्यवाद करू उतना कम है फिर एक बार आप सब को प्रणाम करता हूं ओम नमश्यवाद गौना कम